दोस्तों यह जो वीडियो है 20 से 25 मिनट का रहने वाला है, यानी कि आप लोगों को जो एग्ज़ाम होने वाला है आईटीआई का, ठीक है, आईटीआई का जो एग्ज़ाम होगा, आईटीआई छात्रावास अधीक्षक का, उसके लिए कंप्यूटर के 20 से 25 मिनट के वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें एग्ज़ाम में ऐसे ही पैटर्न पर प्रश्न पूछा जाएगा। वीडियो को एक बार रिवाइज करके जरूर जाइएगा, क्या पता आपके एग्जाम में कल ऐसे ही देखने को मिलेगा। तो हम बहुत सारे क्वेश्चन लेकर आए हैं जिसमें input device, output device, software वगैरह से है ना, ये सब हम अभी क्वेश्चन देखेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, एक बार रिवाइज करके जरूर जाना एग्जाम से पहले, क्योंकि कल आप लोगों का एग्जाम है hostel warden आईटीआई वालों का, है ना। तो जो चौवन पदों पर वैकेंसी निकल कर आई थी उसी का जो एग्जाम होने वाला है कल, तो आप लोग एक बार प्रैक्टिस सेट करके जरूर जाइएगा और आप सभी को मेरे तरफ से बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम इनपुट डिवाइस के बारे में बात कर लेते हैं। तो इनपुट डिवाइस क्या कहते हैं, एग्जाम में कैसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो देखिए, अगर एग्जाम में प्रश्न पूछा जाए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मान लीजिए चार प्रकार का दे दिया है, ठीक है, तो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में इस प्रकार पूछ, पूछ लिया जाए कि यहाँ पर आउटपुट डिवाइस या इनपुट डिवाइस है ना। तो देखिए कंप्यूटर में भी आप लोगों को मैं पहले इनपुट डिवाइस पढ़ा रहा हूँ, उसी प्रकार अगर यहाँ पर एग्जाम में पूछ लिया जाए कि यहाँ पर इनपुट डिवाइस कौन कौन सा है या कौन कौन सा नहीं है, या फिर आउटपुट डिवाइस नहीं है, है ना, तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछ सकता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। फिर कंप्यूटर के सबसे पहले इनपुट डिवाइस देख लेते हैं। तो कीबोर्ड क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, ट्रैक बॉल एक इनपुट डिवाइस है, जॉयस्टिक एक इनपुट डिवाइस है, स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। उसी प्रकार web camera, microphone, touch screen, light pen, speech recognition system, keyboard, tag reader, जितना भी रीडर लास्ट में रहेगा ना सभी इनपुट डिवाइस होगा, है ना। बार कोड रीडर, जितना भी रीडर वीडर आएगा ना सभी, जैसे कि लास्ट में आपका आर दिखेगा, वो जितना भी आर रहेगा ना सब इनपुट डिवाइस है। जैसे O M R sheet, bar code reader, bar code reader, ये सब है ना, कमेंट ना करें ना, बिल्कुल ध्यान से समझिए। O C R, O C R, ये सब जितने भी आर आ रहा है लास्ट में सभी इनपुट डिवाइस है। इनपुट डिवाइस को पहचानने का तरीका है, ठीक है, जिसके आप देख सकते हैं क्या क्या है। देखिए magnetic ink character recognition, full form भी पूछा जाता है ना, तो फुल फॉर्म अब मेरे पास समय नहीं है, 20 से 25 मिनट के वीडियो में कितना सारा आपको टॉपिक बताऊंगा, है ना। तो जितना भी टॉपिक बता रहा हूँ एक बार वीडियो को लास्ट तक देख के चले जाइएगा, क्या पता आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ सकता है। तो जितना मेरे तरफ से बनता है मैं आपको ये वीडियो में 20 से 25 मिनट में आपको करा देता हूँ, ठीक है। जो भी पंच कार्ड रीडर है सभी। अब उसके बाद आउटपुट डिवाइस देख लेते हैं ना। तो आउटपुट डिवाइस में देखिए स्पीकर हो गया, हेडफोन है, मॉनिटर है, प्रिंटर है, plotter recorder, screen image projector. चलिए अब इनपुट और आउटपुट से पूछे गए प्रश्न देखेंगे, ठीक है। तो कैसे कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं वीडियो को लास्ट तक देख के जरूर जाइएगा। पहली बार आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आने वाले एग्जाम है जैसे हॉस्टल वार्डन जैसे एग्जाम आता है ना, तो जैसे आप पीएससी की तैयारी कर रहे हो या व्यापम की तैयारी कर रहे हो ना, तो अगर इसमें आप सफल नहीं हो पाते कोई दिक्कत नहीं, आपका प्रैक्टिस जारी रहेगा। लेकिन आप और भी वैकेंसी की तैयारी करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा।
चलिए फिर अपने आप को प्रैक्टिस सेट करना स्टार्ट कर दीजिएगा, रिवाइज करके जाइएगा। Which of the following is a input device, यानी कि यहाँ पर इनपुट डिवाइस कौन कौन सा, अभी आपको मैं इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस का पूरा क्लियर कॉन्सेप्ट समझाया हूँ। तो यहाँ पर अपना जो क्या बोलते हैं उसको, जो प्रैक्टिस सेट है ना, जो अपना जो प्रैक्टिस किया हो जितने दिनों से अभी तक पढ़े हो, तो आप लोग कमेंट करके बताओ कि इसका आंसर क्या होगा। तो इनपुट डिवाइस है, तो इनपुट डिवाइस पूछा गया है, तो आप सभी को मालूम है स्कैनर क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, है ना। कीबोर्ड क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, माउस का एक इनपुट डिवाइस है, और जितना भी ओ सी आर, जितना भी लास्ट में ऐसा ही रहेगा ना, ओ एम आर सीट, ये जितना भी लास्ट में आर रहेगा ना, वो आपका इनपुट डिवाइस होगा। तो इसका क्या आ जाएगा आंसर डी होगा, ऑल ऑफ the this, यानी कि इनमें से सभी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सा ऐसे डिवाइस जिससे हम, देखिए डिवाइस ऐसे डिवाइस जिससे हम डाटा सूचना को कंप्यूटर में प्रविष्ट कराते हैं, इनपुट डिवाइस कहलाता है। एग्जाम में कभी भी पूछ लिया जाता है। सबसे ज़्यादा क्या पूछा जाता है, कीबोर्ड, माउस और स्कैनर, ये तीनों ही चीज़ अच्छा से रट लीजिएगा। इनपुट डिवाइस आपका क्या होता है, इनपुट डिवाइस आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया और स्कैनर हो गया, ये तीनों ही चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम में बार बार ये तीनों चीज़ को बार बार एग्जाम में पूछता है, कीबोर्ड, माउस और स्कैनर, ये तीनों ही चीज़ है जो हर एक एग्जाम में देखने को मिलता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर आउटपुट डिवाइस पूछ लिया जाए तो आप बताएंगे मॉनिटर, जबकि यहाँ पर इनपुट डिवाइस पूछा गया है, तो ये तीनों अक्सर एग्जाम में देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसका आप लोग बताइएगा क्या आएगा, जो कुछ समय में टाइप है ना, यानी कि सबमिट करते हैं, जैसे आप कुछ फॉर्म वॉर्म फिलअप करते हैं तो वहाँ पर सबमिट करने का लास्ट में ऑप्शन दिया रहता है, तो सबमिट या ट्रांसमिट किए जाते हैं उसको क्या कहते हैं, तो उसको इनपुट डिवाइस कहते हैं। याद रखना क्या कहते हैं, इनपुट डिवाइस। एक दी हुई कंप्यूटर प्रणाली में होते हैं, क्या होता है, तो एक दी हुई कंप्यूटर प्रणाली में क्या होता है, केवल एक इनपुट डिवाइस होता है, केवल दो इनपुट होता है, या इनमें से कोई नहीं, या बहुत सारे इनपुट डिवाइस होते हैं। तो इसका आंसर बिल्कुल सही होगा आपका डी, बहुत सारे इनपुट डिवाइस होते हैं। चलिए, इंफॉर्मेशन और कमांड कैप्चर करने के लिए किस इक्विपमेंट का प्रयोग किया जाता है, आउटपुट, इनपुट, स्टोरेज या टेली कम्युनिकेशन डिवाइस। तो इसका आंसर बिल्कुल आप सभी ने ठीक दिया है, बी होगा आपका इनपुट डिवाइस, है ना। तो आप लोग इसका आंसर फटाक से बताइएगा, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा क्या होगा। A mouse, track ball and joystick are example of, comment ना करें ना, मैं बार बार कह रहा हूँ रिवाइज करके जाइएगा, यहाँ पर क्वेश्चन डाउट ना करें, बिल्कुल रिवाइज करें। तो देखिए माउस, ट्रैक बॉल, जॉयस्टिक निम्नलिखित किसके उदाहरण है, तो किसके उदाहरण ये सभी देखिए एक बार, माउस है ना और ट्रैक बॉल और क्या पूछा गया है जॉयस्टिक, ये तीनों ही जो तीनों ही चीज़ है ना आपको पॉइंटिंग डिवाइस है, एक इनपुट डिवाइस ही है। इनपुट डिवाइस के अंदर का जो पॉइंटिंग डिवाइस होता है ना वही आपका माउस हो गया, एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ। चलिए जॉयस्टिक क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। जॉयस्टिक क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। चलिए अब उपयुक्त की प्रश्न की व्याख्या करते हैं। तो देखिए यहाँ पर सातवां का क्या होगा, तो ये इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। तो इनपुट डिवाइस क्या है, माउस, स्कैनर, कीबोर्ड, ये सब। लेकिन यहाँ पर देखिए ट्रैक बॉल क्या है, जॉयस्टिक क्या है, इनपुट डिवाइस के अंतर्गत आता है, लेकिन इसको पॉइंटिंग डिवाइस कहा जाता है, ठीक है। जॉयस्टिक और ट्रैक बॉल को पॉइंटिंग डिवाइस कहा जाता है। तो इसका आंसर सभी होगा डी, है ना। सभी क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। ट्रैक बॉल का उदाहरण देखेंगे तो ट्रैक बॉल क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, उसको पॉइंटिंग डिवाइस भी कहा जाता है। तो ट्रैक बॉल क्या है, पॉइंटिंग डिवाइस है। पॉइंटिंग डिवाइस किसके अंतर्गत आता है, इन, इनपुट डिवाइस के अंतर्गत आता है। तो आपका आंसर बी होगा, ठीक है। चलिए आप देखते हैं, touch pad is a good alternative to the mouse is a एक एग्जाम्पल, यानी कि माउस का एक अच्छा विकल्प टच पैड का उदाहरण क्या है। तो आप लोग बताइएगा क्या है इसका answer. A software device, B printing device, C pointing device या डी टेम्पररी डिवाइस। तो इसका आंसर कितने लोगों का सही आ रहा है कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। इसका आंसर बिल्कुल सी होगा आप सभी का, पॉइंटिंग डिवाइस। माउस क्या है, पॉइंटिंग डिवाइस। अब भी आपको बताया ट्रैक बॉल क्या है, पॉइंटिंग डिवाइस। जॉयस्टिक क्या है, पॉइंटिंग डिवाइस। और जॉयस्टिक है ना आपका गेम खेलने का काम आता है, क्या आता है, गेम खेलने का काम आता है, ठीक है। चलिए देखते हैं टच पैड को रिस्पॉन्स करता है, टच पैड किसको रिस्पॉन्स करता है, जैसे लाइट देख सकते हैं आप यहाँ पर है, क्या है जो टच पैड होता है आपका, जैसे कि अभी मैं आपको कंप्यूटर में रीड करवा रहा हूँ तो क्या क्या इस रिस्पॉन्स है इसका, लाइट का बिल्कुल गलत, प्रेशर ही बिल्कुल सही, क्योंकि जैसे कि हम उसको टच कर रहे हैं ना, जैसे क्लिक कर रहे हैं तो आपका टच यहाँ पर लिखाई दे रहा है। जैसे मैं देखिए क्या क्या कर रहा हूँ ये सब आपको टच के रूप में लिखाई दे रहा है, तो प्रेशर हो रहा है ना। तब जैसे कि हम, जैसे मान लीजिएगा आपका कोई मोबाइल फ़ोन है, स्क्रीन टच मोबाइल फ़ोन है ना, इस प्रकार, तो उसको हम इस प्रकार बटन रहता है, यहाँ पर आप क्लिक करोगे, जो भी आप क्लिक करोगे तो आपका टच होता है ना, वही आपका प्रेशर है। जैसे आप अंगूठा को दबाओगे तो प्रेशर ही रहेगा ना, उसी प्रकार इसका आंसर बी होगा। चलिए अब सॉफ्टवेयर हार्डवेयर से क्वेश्चन देखते हैं। कंप्यूटर के हार्डवेयर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर देखते हैं। तो एक ऐसा प्रोग्राम जिसे कंप्यूटर का उपयोग करना आसान बनाता है उसको क्या कहते हैं, ऑपरेटिंग, एप्लीकेशन, यूटिलिटी या नेटवर्क। तो इसका आंसर सी होगा, यूटिलिटी। मतलब एक ऐसा प्रोग्राम जिसे उपयोग करना सबसे आसान यानी कि सरल हो जाता है, यूटिलिटी प्रोग्राम होगा, ठीक है। प्रोग्राम में त्रुटि यानी एरर को क्या कहते हैं, एग्जाम में कई बार पूछा गया है, वही क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो इसका आंसर ए होगा, बग। प्रोग्राम में जो त्रुटि रहता है ना, एरर, उसको बग कहते हैं, ठीक है। कंप्यूटर का प्रत्येक कंपोनेंट या तो क्या होता है, कंप्यूटर का प्रत्येक कंपोनेंट क्या होता है, हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर या सीपीयू, रैम। रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी और सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग और यूनिट। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर या सिस्टम सॉफ्टवेयर या इनपुट डिवाइस या आउटपुट डिवाइस। तो इसका आंसर आपका बिल्कुल ए होगा। कंप्यूटर का प्रत्येक जो कंपोनेंट होता है आपका हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों होता है, ठीक है।
सॉफ्टवेयर का प्राथमिक उद्देश्य डाटा को क्या बता, डाटा को सूचना में बदलना होता है। डाटा को क्या करोगे, सूचना में बदलना होता है। आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में दिया होगा, ये डायरेक्ट आंसर बी लगाओगे, ठीक है। अब देखते हैं कि सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटियां ढूंढने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। तो जो त्रुटि ढूंढता है ना, उसकी जो प्रक्रिया होती है क्या कहलाती है, कंपाइलिंग, टेस्टिंग, रीनिंग, डिबगिंग या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर शायद डी होना चाहिए, डिबगिंग, है ना। चलिए देखते हैं, इसका आंसर बिल्कुल सही है, डिबगिंग। मूर्त कंप्यूटर का भौतिक उपकरण जिसे देखा और छुआ जा सकता है क्या कहलाता है? तो ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो रिवाइज करके एक बार देख लीजिएगा। हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, स्टोरेज, इनपुट या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो मूर्त है ना आपका कंप्यूटर के भौतिक उपकरण जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, उसको शायद हार्डवेयर कहते हैं, सॉफ्टवेयर को नहीं कहते। इसका आंसर शायद ए होना चाहिए, हार्डवेयर, है ना। और जिसे हम छू नहीं सकते उसको सॉफ्टवेयर कहते हैं। चलिए इसका बताइएगा क्या आएगा। कंप्यूटर का कोई कंपोनेंट जिसे आप देख सकते हैं और छू सकते हैं, फिर से हार्डवेयर वाला एग्जाम आ गया है ना। और जिसे कंप्यूटर एक से अधिक टास्क परफॉर्म कर सकता है, मान लीजिएगा कोई एक कंप्यूटर है जिसमें अधिक टास्क परफॉर्म कर सकता है, टास्क का मतलब समझ रहे हो ना, कंप्लीट टारगेट, है ना। तो उसका इंडक्शन के लिए कौन सा पद उपयुक्त है, तो हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, ह्यूमनवेयर या फर्मवेयर। तो इसका आंसर शायद इसका होना चाहिए बी, है ना, जो कि सॉफ्टवेयर होगा। तो चलिए देखते हैं प्रोग्राम के टेस्ट रिजल्ट और प्रिंट आउट के साथ प्रोग्रामिंग चक्र और प्रोग्रामिंग का विस्तृत होता क्या है, तो इसको व्यापम ने विलोपित कर दिया था। लिखित विवरण क्या है, तो डॉक्यूमेंट, आउटपुट, रिपोर्टिंग या स्पेक शीट। तो लिखित विवरण का मतलब होना चाहिए शायद ए। आप लोग कमेंट करके बताओ क्या होगा। नहीं नहीं, हाँ ए ही होगा, क्योंकि जो डॉक्यूमेंट होता है ना उसमें ही उपयोग होता है, ठीक है। कंप्यूटर के डाटा का जो सीपीयू है, कंप्यूटर का जो डाटा है ना उनका सीपीयू, सीपीयू का मतलब होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जो कि परिधि यंत्रों को अंतर्करण किसके माध्यम से प्राप्त करते हैं, मॉडेम, कंप्यूटर पोर्ट्स, इंटरफेस या बफर मेमोरी। तो इसका आंसर सी होगा, इंटरफेस से ही हम लोग जो होता है ना सीपीयू, उससे परिधि यंत्र को ही विवरण में प्राप्त करते हैं माध्यम से, ठीक है। विशिष्ट प्रतिबंधों के आधार पर मान लीजिएगा सॉफ्टवेयर के प्रयोग का कानूनी अधिकार के माध्यम से दिया जाता है, तो software privacy, software licence, software password या सॉफ्टवेयर लॉन्ग। तो इसका आंसर क्या होगा, फटाफट कमेंट करके बताएं क्या होगा, क्योंकि आपको एग्ज़ाम तेईस तारीख को यानी कि कल आपको एग्ज़ाम है और आप लोग तैयारी ही नहीं करें तो क्या मतलब। फिर चौवन पद पर जो वैकेंसी निकल कर आई है, कौन सा vacancy, ITI hostel warden vacancy, है ना।
और चाहे आप व्यापम पीएससी की तैयारी कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करते जाइएगा, ठीक है। चलिए इसका आंसर बिल्कुल सही दिया है बी, क्या है हितेश और रमेश ने बिल्कुल सही दिया है। जब आप पीसी, पीसी का मतलब होता है, देखिए सबसे कई लोग एग्जाम में नहीं पता कि पीसी होता क्या है, तो पीसी का मतलब होता है पर्सनल कंप्यूटर। पर्सनल कंप्यूटर को लैपटॉप भी कहा सक-, कहा जा सकता है। जो गोद में हम बैठा कर ना, गोद में हम आ जाता है उसको पर्सनल कंप्यूटर, या फिर पीसी का मतलब होता है वही आपको पता है ना, लैपटॉप छोटा वाला वही है। तो क्या करते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम में अंश डिस्क मेमोरी कॉपी किए जाते हैं, आंसर ए होना चाहिए, ठीक। अब कंप्यूटर की भौतिक बनावट जिसे छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, क्या कलर, मान लीजिए हम उसको छू लिए, महसूस करेंगे सॉफ्टवेयर हो सकता है। तो देखते हैं इसका आंसर क्या होना चाहिए। तो इसका आंसर हार्डवेयर लिया है, कोई दिक्कत नहीं है, हार्डवेयर। अच्छा सॉरी एक मिनट ना, हम छू सकते हैं बोला ना, मतलब हार्डवेयर ही आएगा। डाटा का सुनियोजित रिकॉर्ड रखने के लिए सामान्यतः इनमें से सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है। तो कौन सा उपयोग किया जाता है, तो इसका आंसर ए होना चाहिए, डाटा बेस जो सॉफ्टवेयर है ना उसी का उपयोग पहले किया जाता है, ठीक है। मूल स्रोत से किसी भिन्न डेस-, डेस्टिनेशन पर कॉपी कर डाटा का संरक्षण करना क्या कहलाता है, मेस, बूट, बैकअप, इंस्टॉलेशन या इनमें से कोई नहीं। क्या आएगा जल्दी से कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा, बी, सी या डी। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर सी होना चाहिए, बैकअप, क्योंकि जैसे व्हाट्सअप वगैरह चलाते हैं ना तो बैकअप करते ही हो गए, वैसे ही इस प्रकार का है। एम एस डॉस आधारित पर्सनल कंप्यूटर पर निम्न में से कौन सा पैकेज डाटाबेस के रूप में अधिक पाया जाता है? तो इसका आंसर ते केरल, वर्ड स्टार या ऑटोकैड। तो इसका आंसर होना चाहिए आपका ए, है ना। डी ओ एस का पूरा नाम क्या है, एग्जाम में पूछता है बार बार। डी ओ एस का पूरा नाम है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये आपका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। अब देखते हैं कंप्यूटर पर काम करने के लिए मुख्यतः किसकी ज़रूरत पड़ती है, किसकी ज़रूरत पड़ती है, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, स्कैनर या एक दो या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर शायद हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों होना चाहिए, तो इसका आंसर डी ले लेते हैं, ठीक है। अब विषम शब्द चुनिए, भी आपके एग्जाम में पूछता है बार बार, तो इसका आंसर आपका डी होगा, क्योंकि एक्सेस जो है आपको विषम शब्द है, क्योंकि यूनिक्स का एम एस डॉस और विंडोज़ क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर है, है ना। तो ये एक मिनट ना, जो दिया है विषम शब्द, तो इसका आंसर डी ना हो, ए वाला होगा एक्सेस, क्योंकि ये तीनों ही आपका सेम सेम है, है ना। चलिए, कंप्यूटर के संदर्भ में सॉफ्टवेयर का अर्थ होता क्या है, तो ये कंप्यूटर प्रोग्राम ही है सॉफ्टवेयर, है ना। यूनिक्स का विकास कब किया गया था, तो यूनिक्स का विकास कब किया गया था जल्दी से बताइएगा, इसका आंसर क्या होगा, जल्दी का कमेंट करके बताएं। इसका आंसर शायद उन्नीस सौ उनहत्तर हो सकता है, क्योंकि जब यूनिक्स का विकास हुआ ना तो इन्हीं के दशक में हुआ था। यूनिक्स की मुख्य भाषा क्या है, तो यूनिक्स की मुख्य भाषा कोबोल, बेसिक, असेंबली या जावा। तो जो लोग तैयारी कर रहे हो फटाक से कमेंट करके बताएं क्या होगा फिर।
बिल्कुल सही है, इसका आंसर आपका सी है, असेंबली, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, फिर हम लोग कुछ और क्वेश्चन देखेंगे जो एग्जाम में पूछ सकता है। तो किसी फर्म के सभी ट्रांजैक्शन को एक ही बार ग्रुपिंग और प्रोसेसिंग करने को क्या कहते हैं? डाटा, बैच, रियल या ऑनलाइन या यूएस कोई नहीं। देखिए दोस्तों यहाँ पर बहुत ज़्यादा ही मेरा तबीयत ख़राब हो चुका है, तो क्लास नहीं ले पा रहा हूँ, है ना, है ना, कुछ ज़्यादा ही तबीयत ख़राब हो चुका है। तो इतना कोशिश कर रहा हूँ कि जितना हो सके मेरे तरफ से मैं एक बार रिवाइज़ करके ज़रूर जाऊँगा, है ना। तो एक बार वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, पहली बार आए हैं तो हमारे मेहनत जो इतना सारा मेहनत कर रहे हैं ना, वो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, है ना। और शायद आप पीएससी या फिर व्यापम की तैयारी करना चाहते हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको पसंद आता है तो करिएगा, नहीं आता है तो ना करिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलिए ठीक है, यहाँ तक रखते हैं, फिर एक आध क्वेश्चन और देखें, देख लेते हैं कि कुछ कुछ एग्जाम से और प्रश्न पूछ सकता है, ठीक है। चलिए तीस क्वेश्चन देख लेते हैं, छब्बीस हुआ है। कंप्यूटर में काम करने के लिए किस सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है? तो कंप्यूटर में काम करने के लिए मान लीजिए हमारे पास सिस्टम ही रहेगा तभी तो काम करेंगे, तो उसको एप्लीकेशन की आवश्यकता होती है, है ना। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जैसे कि मेरा भी है अभी एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, उससे मैं आपको ये क्लास करा रहा हूँ, है ना। कौन सा सॉफ्टवेयर कंप्यूटर का हार्डवेयर को नियंत्रित करता है? तो जो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर हो सकता है इसका आंसर, क्योंकि वही है जो आपका हार्डवेयर को करता है। कंपाइलर कंप्यूटर की किस प्रकार की भाषा है? कंप्यूटर कंपाइलर की उच्च या निम्न दोनों में से एक ही आएगा, ये सब नहीं आएगा ना। तो कंपाइलर कंप्यूटर का आपका हो जाएगा बी, निम्न स्तरीय भाषा है, ठीक है। उच्च स्तरीय भाषा का मतलब याद रखना, उच्च हमेशा कंपाइलर होता है, तो दोनों होगा इसका आंसर बी और सी। कंप्यूटर सिस्टम सॉफ्टवेयर का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? तो इसका आंसर पैकेज होगा, ठीक है। टोटल हमने कितने क्वेश्चन किए, फिफ्टी एमसीक्यू कर चुके हैं। क्या पता आपके एग्जाम में एक से दो नंबर यहाँ से प्रश्न पूछ सकते हैं, तो एक बार रिवाइज करके जरूर जाइएगा। आज के लिए इतना।